मराठवाड़ा मुक्ति संग्राम के वीर सेनानी जनार्दन मामा को भी प्रणाम कर कर मेरी बात की शुरुआत करना चाहता हूं। भाइयों बहनों, जब मराठवाड़ा की इस धरती पर आया हूं तब सरदार पटेल और स्वामी रामानंद तीर्थ को भी प्रणाम करना चाहता हूं, जिन्होंने निजाम के पंजे से हमारे मराठवाड़ा को मुक्त करने का काम किया था। भाइयों बहनों, आने वाला चुनाव देश के लिए बहुत महत्वपूर्ण चुनाव है। दो खेमे लगे हैं, दोनों खेमों में सेनाएं सजी हुई है और देश की जनता ने, जालना की जनता ने ये तय करना है कि अगले 5 साल तक ये देश किन के हाथों में रहेगा, किस पार्टी के हाथ में रहेगा, किस नेता के हाथ। भाई और बहनों, एक और ये india alliance है, 12 लाख करोड़ के घपले घोटाले भ्रष्टाचार करने वाला india alliance अभी अभी उनके मंत्री के यहां से 30 करोड़ रुपया कैश पकड़ा गया। Congress के एक एमपी के यहां से 350 करोड़ रुपया पकड़ा गया था। ममता जी के मंत्री के यहां से 50 करोड़ रुपया पकड़ा गया था। और कल झारखंड मुक्ति मोर्चा के मंत्री के पीए के यहां से 30 करोड़ रुपया। 10 साल में 12 लाख करोड़ के घपले घोटाले भ्रष्टाचार करने वाला ये india alliance राहुल बाबा के नेतृत्व में। और दूसरी ओर 23 साल से मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री रहने के बावजूद जिनके खिलाफ 25 पैसे का आरोप कोई नहीं लगा सकता, ऐसे हमारे नेता नरेंद्र मोदी है। मित्रों, ये दोनों के बीच में जालना वालों आपको तय करना है। एक और थोड़ी गर्मी बढ़ते ही बैंकॉक और थाईलैंड छुट्टी पर जाने वाले राहुल बाबा है और दूसरी ओर 23 साल से एक दिन भी की छुट्टी लिए बगैर भारत माता की सेवा में लगे हुए नरेंद्र मोदी है। ये दोनों के बीच में आपको चुनाव करना है। आज मैं यहां आया हूं तब।